इस लोग रभिवार को ताला तोड़के इसमें पसु बान दिये हैं और चार-पांच गाहों सलखापूर, सुई, दुलहेपूर और विशुनपूर के लोग भी इलाके जानवर बान दिये हैं अब अब आए लेजिन वाले नहीं रहे हैं प्रसाशन आके बैठा है वह बच्चे हमारे भगा दिये गए तो भगा दिये बच्चे अब आज कुछ आए 25 बचास लेकिन उनको ने अमडियम बन रहा हैं कुछ बन रहा हम लोग भी बाहर हैं इस समय किसान परसान है वज़ा साफ है कि आवारा पसूओं की संख्या इतनी तेजी से बढ़ गई है और इन पसूओं की वज़ा से फसल को बहुत नुकसान पहुच रहा है गाउं धनेजा में भी यही हुआ है कि सानों ने पसूओं को बंधक बना कर एक स्कूल में बंध कर रखा है और देख सकते हैं कि इस प्रकार यहां पे सैक्रों की संख्या में आवारा पसू है जो फसलों को काफी नुकसान पहुचाते हैं यह भी है कि स्कूल के बच्चे जो है इस समय बाहर हो गये हैं क्योंकि उनके स्कूल में पसूओं ने जगह ले ली है और यह पसू कब तक रहेंगे इसका फैसला ग्रामीन और परसास्वन को करना है धर्मेंज सिंग इटीबी भारत जौन पूल